कोरोना ने सबकी हालत खराब कर दी है। ऐसे में अब फिल्म इंडस्ट्री से एक ऐसी कहानी सामने आई है जिसको सुनकर वाकई दिल दुख सा जाता है कि कभी-कभी किस्मत कुछ लोगों पर बहुत ही ज़्यादा दुख बरपाती है। ये एक यंग लड़का है जो 2014 में इंडस्ट्री के एक Reality Show में नजर आया था कंटेस्टेंट के तौर पर। बेहतरीन डांसर था और ये डांस इंडिया डांस में नजर आ चुका था। इसकी जो हालत खराब हुई है वो कोरोना ने नहीं बल्कि कोरोना के कारण जो अर्थव्यवस्था बिगड़ी है उससे हुई है। विकी दास नाम का ये कंटेस्टेंट कोलकाता से है। 2014 में इसने इस Reality Show में पार्टिसिपेट किया था। हम सब जानते हैं कि लॉकडाउन के दौरान किसी के पास भी काम नहीं है, ऐसे में मजबूरी में विकी को Delivery Boy का काम शुरू करना पड़ा। पिछले एक डेढ़ साल से विकी Delivery Boy का काम कर रहे थे और अपना घर चला रहे थे, लेकिन अब इसी बीच खबर आई है कि 4 जून के दिन विकी के साथ एक हादसा हो गया। विकी कहीं खाना डिलीवर करने जा रहे थे तब उनका बाइक से Accident हो गया। यह Accident काफ़ी खतरनाक था। विकी की पसलियां टूटी है और उन्हें बहुत सारी चोटें भी आई है। विकी को हॉस्पिटल पहुंचाया गया जहां पर इस वक्त उनका ट्रीटमेंट चल रहा है और विकी की वाइफ ने अनजान शख्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई है। डांस इंडिया डांस में विकी एक फेवरेट कंटेस्टेंट थे। मिथुन चक्रवर्ती भी उनके डांस को काफ़ी पसंद करते थे, जो कि इस शो के ग्रैंड मास्टर थे। इसके अलावा बड़े-बड़े कोरियोग्राफर्स के साथ इन्होंने काम किया है और इनकी पिक्चर्स भी हैं सभी के साथ। बड़ा दुख होता है ये देखकर कि जब हम यंग टैलेंट को रियलिटी शोज़ में देखते हैं, उनकी तारीफ होती है, उनके टैलेंट का प्रदर्शन किया जाता है, उनको इतना चढ़ाया जाता है और लगता है कि यार ये बेस्ट लोग हैं जो इस शो में हैं, जो कि होते भी हैं। लेकिन इस शो के ख़त्म होने के बाद क्या होता है, ये जो कहानियाँ कुछ सामने आती है तो लगता है कि Reality Show में अगर आप चले जाते हो तो ये सक्सेसफुल होना तो कतई नहीं है। इनफैक्ट सानिया मल्होत्रा की अगर बात करें तो वो मुंबई एक Reality Show में पार्टिसिपेट करने ही आई थी, लेकिन वो सेलेक्ट नहीं हुई, जिसके बाद उन्होंने फिल्मों के लिए ऑडिशन देना शुरू कर दिया और आज वो एक बेहतरीन एक्ट्रेस के रूप में जानी जाती है।